कट्टर हिंदू, बाकी पोखरा निवासी, जिला KORBA छत्तीसगढ़, जिला KORBA छत्तीसगढ़। आज अग्नि को साक्षी मानकर आज अग्नि को साक्षी मानकर यह संकल्प लेते हैं, यह संकल्प लेते हैं कि हम अपने भारत को, हम अपने भारत को एक कट्टर हिंदू राष्ट्र बनाएंगे, एक कट्टर हिंदू राष्ट्र बनाएंगे। हम, हम अपने घरों से, अपने घरों से, अपने मंदिरों से, अपने मंदिरों से, अपने पूजा स्थल भी हम यह भी संकल्प लेते हैं कि हम एक दूसरे मिलकर अपने अपने हिंदू भाई को हर स्तर से व्यापारिक, सामाजिक, आर्थिक सहयोग प्रदान करेंगे। हम अपने प्रतिष्ठानों में, अपने घरों में, अपने व्यवसायों में सिर्फ और सिर्फ हिंदू भाई को ही रखेंगे, ताकि हम अपने हिंदुत्व को और भी ज्यादा मजबूत कर सके। आज इसी संकल्प व शंखनाद से हम इसका अनुसरण करेंगे, इसका पालन करेंगे। जय जय श्री राम, हिंदू सुरक्षा सेना जिंदाबाद, हिंदू सुरक्षा सेना जिंदाबाद, जय जय श्री राम।
जय श्री राम। जिंदाबाद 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 जिंदाबाद। जय जय श्री राम।
राम राज की करो तैयारी,
आ रहे हैं भगवाधारी,
घर घर भगवा छाएगा,
राम राज दिलाएगा।
हिंदुस्तान में रहना होगा, हिंदुस्तान में रहना होगा।
कहना होगा।
जय जय श्री राम।
नमस्कार, मैं हूं मनीष। ये वीडियो जो आप देख रहे थे ये KORBA जिले से है। छत्तीसगढ़ में हिंदू मुस्लिम का मसला पहले अंबिकापुर में चर्चा का विषय बना रहा, फिर कवर्धा में बवाल हुआ। अभी हाल ही में सरगुजा जिले के लुंड्रा विकासखंड का वीडियो आपको याद होगा जिसमें मुसलमानों के बहिष्कार का शपथ दिलाया गया था। और अब KORBA जिले से एक वीडियो वायरल है जिसमें KORBA के व्यापारी हिंदू राष्ट्र बनाने अग्नि के समक्ष शपथ ले रहे हैं। इस तरह के मामले जिस तेज़ी से सुर्खियों में आ रहे हैं और बार बार हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कही जा रही है, मुसलमानों के बहिष्कार को लेकर जिस तरह से शपथ लिए जा रहे हैं, भारत की तो हम नहीं जानते, नहीं कह सकते, पर हमें लगता है कि छत्तीसगढ़ में अगला चुनाव आते आते पूरा प्रदेश हिंदू राज्य घोषित हो जाना चाहिए। छत्तीसगढ़ के KORBA में एक व्यापारी पर धार्मिक उन्माद भड़काने का आरोप लगा है। व्यापारी हिंदू संगठन से भी जुड़ा हुआ है। आरोप है कि व्यापारी ने लोगों को एकत्र कर हिंदू राष्ट्र बनाने और हिंदुओं को अपने प्रतिष्ठानों और घरों में काम देने की शपथ दिलाई है। इसके लिए बाकायदा अग्नि को साक्षी मानकर शपथ ली गई। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल होने के बाद पुलिस ने इस मामले में व्यापारी सहित अन्य लोगों के खिलाफ एफ I R दर्ज कर लिया है।
वीडियो ट्विटर पर शनिवार को पोस्ट किया गया था। रात में बनाए गए इस वीडियो में कुछ लोग आग जलाकर आग के चारों तरफ खड़े दिखाई दे रहे हैं, जिसमें एक व्यक्ति साउंड सिस्टम के माध्यम से बाकी लोगों को भारत को कट्टर हिंदू राष्ट्र बनाने, हिंदुओं को हर तरह से सामाजिक आर्थिक मदद करने और उनको ही काम देने की शपथ दिला रहा है। वीडियो के अंत में लोग जय श्री राम के नारे लगाते हुए दिखाई भी दे रहे हैं। कोरबा पुलिस के मुताबिक ये मामला बांकी मोगरा थाना क्षेत्र का है। यहाँ रहने वाला व्यापारी प्रमोद अग्रवाल हिंदू संगठन हिंदू सुरक्षा सेना से जुड़ा हुआ है। उसने और अन्य लोगों ने एकत्रित होकर धार्मिक सौहार्द बिगाड़ने वाली भाषा शैली का प्रयोग किया है। कोरबा पुलिस ने अपने ऑफिशियल फेसबुक पेज पर पोस्ट कर बताया है कि पुलिस ने मामले को संज्ञान में लिया और थाना कोतवाली में आरोपी प्रमोद अग्रवाल सहित अन्य लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कर लिया है। आप देख रहे हैं कि जिस गर्जना के साथ जय श्री राम के नारे कथित हिंदू सेना के लोग लगाते हुए लोगों में माहौल ख़राब करने की कोशिश कर रहे हैं, उन्हें एक बात अच्छे से समझ लेनी चाहिए कि नेता किसी के सगे नहीं होते। ये जिनके दम पर लोगों के बीच माहौल ख़राब कर रहे हैं, इससे कहीं ना कहीं आम जनता का ही नुकसान होना है। इसलिए सचेत रहें, सावधान रहें। शुक्रिया।